Bihar का एक ऐसा जिला जहां नॉनवेज हो गया बैन, कारण जानकर आप भी हो जाएंगे हैरान। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। Bihar में नॉनवेज का इतना क्रेज है कि कोई एक दिन छोड़कर दूसरे दिन नॉनवेज खा ही लेता है। लेकिन अगर ऐसे में हम आपको ये कहें कि Bihar में एक जिला ऐसा भी है जहां नॉनवेज बैन है, तो आप क्या कहेंगे? जी हाँ, एक ऐसा ही जिला Bihar में मौजूद है जहां पर नॉनवेज पूरी तरीके से बैन है और इसका कारण जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दरअसल Bihar के नालंदा जिले के पावापुरी में नॉनवेज खाने के शौकीन लोगों के लिए खास खबर है। प्रशासन ने जैन धर्म के पवित्र त्योहार के मद्देनजर शहर में नॉनवेज पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। प्रशासन एक तरफ तो सड़कों की अतिक्रमण हटा रही है, वहीं दूसरी तरफ लाउड स्पीकर से मांस बेचने वालों को इस रोक की जानकारी दे रही है। दरअसल जैन धर्म के लोग दिवाली के समय भगवान महावीर की खास पूजा करते हैं। इस उत्सव में शामिल होने के लिए देश भर से लाखों श्रद्धालु पावापुरी पहुंचते हैं। माना जाता है कि पावापुरी भगवान महावीर की आखिरी देशना स्थली है। यहाँ जैन समुदाय के कई मंदिर हैं जो उनकी आस्था को दर्शाते हैं। ऐसे में प्रशासन के लिए इस त्योहार को शांतिपूर्वक संपन्न कराना एक बड़ी जिम्मेदारी है। बता दें कि जैन धर्म के अनुयायी दिवाली के समय पावापुरी में भगवान महावीर की विशेष पूजा करते हैं। देश के कई हिस्सों से जैन धर्मावलंबी बड़ी तादाद में पावापुरी पहुंचते हैं। वहीं पावापुरी में जैन संप्रदाय के कई विशेष मंदिर हैं। ये कुल मिलाकर उनकी आस्था का एक बड़ा प्रतीक है। जानकारी के अनुसार पावापुरी में इस उत्सव के पूरे समय तक मांस बेचने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। बता दें कि ये भगवान महावीर का 2550वां निर्वाण दिवस है जो 27 अक्टूबर से 2 अक्टूबर तक मनाया जाएगा। इस दौरान प्रशासन की टीम पावापुरी के सभी इलाकों पर नजर रखे हुए है। वहीं जैन धर्म के लोगों की सुरक्षा के लिए पूरा प्रशासन चौकन्ना है। इससे पहले जिलाधिकारी शशांक शुभंकर ने जैन मंदिर जाकर तैयारियों का जायजा भी लिया। तो देखिए, अगर आप भी नॉनवेज खाने के शौकीन हैं और Bihar के नालंदा शहर में रहते हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। दरअसल नालंदा जिले के पावापुरी प्रशासन ने शहर में नॉनवेज को पूरी तरह से बैन कर दिया है। बता दें कि नगर प्रशासन ने यह फैसला जैन धर्म के पवित्र उत्सव को ध्यान में रखकर लिया है। इतना ही नहीं, प्रशासन एक तरफ जहां शहर की सड़कों से अतिक्रमण हटा रही है, तो वहीं दूसरी ओर मांसाहारी सामान की बिक्री पर रोक की जानकारी लाउड स्पीकर लगाकर मांसाहार बेचने वाले विक्रेताओं को भी दे रही है। तो देखिए, नालंदा के पावापुरी में नॉनवेज बैन कर दिया गया है क्योंकि जैन धर्म का एक महापर्व होने जा रहा है, उसको लेकर प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद नजर आ रही है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.